असलाम अलेकूम वेलकम टो मैं चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत सिंपल रेसिपी बताने जा रही हूं यह सट्डियों के लिए बहुत ही जादा मुफीद है और बहुत ही बेशिमार इसके बेनिफिट्स हैं वह मैं आपको बता देती हूं कैसे आज में जो कावा बनाओंगे उसके लिए मुझे वान मॉग ऑफ वाटर निके पानी चाहिए एक मॉग थोड़ा सा अद्रक छिलावा थोड़ी इसी पत्ती एक चुटकी चाय की पत्ती कोई भी यूज कर सकते हैं जो आपको मुनासिब लेगें हाफ टीस्पून शुकर अगर तेयर पत्ते मुग लेमन एक टीस्ट वैया सब में एक आपकी पहने साैट मैं जो पानी लेच मूब तेशी तेंटे चाहिए। इच्चों कमादें अदिशा अधि sympith क्रण नहां बाह्तों सिय्क्रों रग टापकिली मॉटणट ऊच्छाए पैस यिवगा उन्दुमाड़ी मैं छोटी अलाइची भी एड़ कर रही हूं यह ऑप्शनल है खुश्बू के लिए यूज़ की जाती है अगर आपको सही लगे तो आप यूज़ कर लिए मेडियम फ्लेम पे मैं इसे पकने के लिए रख दिया है अब मैं इसे कवर कर दो ओँगी थोड़ी देर के लिए जब तक यह बॉयल होता है पूरे पान्च मिंट के लिए से मैंने कवर करके रख दिया था। इसका पाने पकना शुरू हो गया है। और चाय की पती का तक्रीबान रंग भी निकल आया है। इसे लगा तार मैंने 5 मिंट कवर करके रखा। जो बाकी मसाले में इसके अंदर एट किये थे उसका अरक भी निकल चुका है इसके अंदर पूरे पांच मिंट के बाद ये बनके त्यार है अब मैं इसके नीचे फ्लेम बन कर दोगी और इसे अलग से मगमे चान लोगी मगमे कावे को चान लेने के अब बाद अब मैं इसके अंदर लेमन एट करोंगी लेन देटी पेली के लिए यूज होता है में देट कावे की रेसिपी बनके त्यार है यह बहुत ही मैं आपको बिताई है गले के लिए नजला-दुखाम हो आपको सरदर रिवा हो जिसंदर दो रहा हो इसके बहुत से यूज़ कर सकते हैं चोटे बचो को वी आपको आपको आप यह दे सकते हैं उनके नजले जुखाम के लिए उसके इलावा इसकी सबसे इंपोर्टेंट जो बेनिफिट आज मैं आपको बताने जा रही हूं वह यह है कि इसके अंदर अगर आप शुगर की जगा हनी एड़ करें तो यह टिप वेट लूस के लिए भी यूज की जा सक अगर आप लगाता पीएंगे तो आपका वेट लूस होना शुरू हजाएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें इसको शेयर करें और मुझे कमेंट करके बिताएं आपको मेरी रैसीपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल हो दो आपको आपको मेरी तो लगाता है वी और मुप्न दिताएं गल कि ज्ले मुदकी बिताएं करें नहीं